ओम सिरी गनेशा नमदोश्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोश्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 जून शनीवार के रासी फल के बारे में कि हादिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जा अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपने दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ संबंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविद्यों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारे संपन होने की भी संभावना है जिससे परिवा फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महत्पपूर्ण कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने प्रतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वे कारे प्रणाली पर ध्यान केंदरित रखें दोस्तो रिष्तेदारों का घर में आज आगमन होगा आप अपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ठ तथा गति विदियो में समय नष्ट आप ना करें ना कारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रिकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यारती अपनी पढ़ाही के प्रत और अधिक ध्यान केंदरित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजरगों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदि मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतीत होगा प्रेम संबं संबंदों में काफी मधूरत आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मौज मस्ती में आज समय व्यतीत होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी व्यवशाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रहेगा जिस के प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का व्यवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं कार्रे को विस्तृत करने संबंदित योजनाय भी आज ज्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें उनके द्वारा आपके वेवशाएं में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार रहेगा आप अपनी अरक भी आज इस्थापित होंगे ओफिस में बॉस वे अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वेवसाएक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दो वे उत्तम वेवार उनकी कारे चमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तो साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकत है नोकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजान योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके ल दिर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव जी को एक नीला फूल अरपित करें और साती सात भगवान शनिदेव के मंतर ओम शन शनेश्चराए नमाहां मंतर का बहुती सच्य मन से बहुती स्रद भाव से 108 बार जाप अवश्य करें और साती सात अपनी मनों काम नहें भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान देव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद